गाँव लुखी व आसपास के दर्जनों गाँव के लोगों को उप मुख्यमंत्री दुष्यंत चौटाला ने बड़ी सौगात दी है। जो फसल खरीद केंद्र पिछले 40 वर्षों से बंद पड़ा था, उसे सिर्फ 11 दिनों में चालू करवा दिया गया है। अब लुखी स्थित फसल खरीद केंद्र में किसान अपनी फसलों को बेच सकेंगे। बता दें कि ग्रामीणों की इस मांग को जजपा के युवा जिलाध्यक्ष डॉक्टर जसविंदर खैरा ने 28 सितंबर को उप मुख्यमंत्री को सौंपा था। 8 अक्टूबर को विभाग द्वारा फसल खरीद केंद्र को चालू करने का पत्र भी आ गया। इसको लेकर किसान फसल खरीद केंद्र स्थल पर एकत्रित हुए और डॉक्टर जसविंदर खैरा का धन्यवाद किया। वे लड्डू खिलाकर खुशी का इजहार किया। डॉक्टर जसविंदर खैरा ने कहा कि इस क्षेत्र के किसानों के लिए खुशी की बात है कि लुखी में फसल खरीद केंद्र बनाया गया है। इससे हजारों किसानों को फायदा मिलेगा। किसान हीरा सिंह और करनैल सिंह ने कहा कि ये नहीं है कि पहली बार सरकार के सामने ये मांग रखी है, इससे पहले भी अनेकों बार ग्रामीणों द्वारा इस मांग को सरकारों के सामने रखा गया है। अनेकों सरकारें आई और गई, लेकिन किसी ने भी ग्रामीणों की इस मांग को पूरा नहीं किया। कुछ दिन पहले उन्होंने इस समस्या को जजपा नेता डॉक्टर जसविंदर खैरा के सामने रखा था। डॉक्टर खैरा ने इस मांग को उप मुख्यमंत्री के सामने रखा और दुष्यंत चौटाला ने सिर्फ 11 दिनों के अंतराल में ही उनकी मांग को पूरा कर दिया है। किसान सुशील राणा व पूर्व सरपंच सतीश राणा ने कहा कि 40 साल से ये केंद्र बंद पड़ा था, लेकिन किसी ने भी इसकी सुध नहीं ली। लेकिन उप मुख्यमंत्री दुष्यंत चौटाला ने इस क्षेत्र की जनता की आवाज को सुनते हुए सिर्फ 11 दिनों में ही इस समस्या से निजात दिलवाई है। सरपंच बलदेव सिंह और बल्ली राणा ने कहा कि पहले वे करीब 40 किलोमीटर दूर थानेसर अनाज मंडी में अपनी फसलों को लेकर जा रहे थे, जिससे उनका समय खराब होता था, वे खर्च बढ़ रहा था। इस केंद्र के शुरू हो जाने से यहां के किसानों को बहुत फायदा मिलेगा। इस मौके पर अजमेर सिंह, नीरज शर्मा, बिट्टू संतोखपुरा, जरनैल, अनिल राणा, गुलजार सिंह व रंजीत गिल सहित अन्य अनेक किसान मौजूद रहे।
देखिए, आज हमारे लिए बड़ी खुशी की बात है, हर्ष की बात है कि निरंतर जो आप ये मंडी देख रहे हैं, निरंतर 40 सालों से ये बंद पड़ी थी और हमारी सभी इलाका निवासियों की एक जो डिमांड थी कि इस मंडी को जो परचेज सेंटर है इसको स्टार्ट किया जाए। लेकिन मैं पिछली बात करूँ को समय समय की सरकारें जितनी भी आएँ या सभी हमारे इलाका निवासी खड़े हैं, समय समय की सरकारों के पास हम सभी गए हैं और डिमांड भी की है, लेकिन मुझे लगता है कि हमारी सुनवाई नहीं हो पाई। तो अब जो आ, सरकार में हमें भी मौका मिला है सेवा करने का और इलाका निवासियों की डिमांड थी, आज सभी जो हमारे बुज़ुर्ग हैं, हमारे सम्मानित किसान सभी यहाँ पर खड़े हैं। तो एक जो डिमांड लेटर हमारे को जो प्राप्त हुआ था और हम भी यहाँ के वसनीक हैं, हम सभी की डिमांड थी, तो एक डिमांड लेटर जो आपको मैं दिखा रहा हूँ, ये 28 तारीख को हमने माननीय उप मुख्यमंत्री दुष्यंत सिंह चौटाला जी को दिया था। और बड़ी खुशी की बात है कि आज मुझे लगता है कि ये 12-13 दिन का जो प्रोसेस है, बारह तेरह दिन का प्रोसेस जो हमारे को जो पिछले निरंतर चालीस साल थे, मुझे लगता है कि वो चालीस साल ये तेरह दिन के ऊपर भारी पड़ गए। ये हमें ये महसूस ही नहीं हुआ कि वो हमने चालीस साल जो एक दौर देखा था, हम चालीस किलोमीटर दूर जाते थे, ये बात ये तेरह दिनों का सफ़र हमें कुछ महसूस ही नहीं हुआ। और तेरह दिन के अंदर अंदर ये हमारा परचेज सेंटर अब जो स्टार्ट हो गया है, इसके लिए मैं समूह सरकार को इसके लिए धन्यवाद करता हूँ। आज हमारे सभी किसान खड़े हैं, मैं सभी किसानों को इसके लिए बधाई देता हूँ और विशेष रूप से हम सूबे के उप मुख्यमंत्री श्री दुष्यंत सिंह चौटाला जी को इसके लिए अपना धन्यवाद करते हैं और उनसे निरंतर जो हमारी आगे भी जो किसानों की मांगें होंगी उन मांगों को भी हम लोगों तक समर्पित करने का जो हमारा प्रयास जारी रहेगा।
काफ़ी समय से हमारी बड़ी पुरानी समस्या थी, हमको अनाज जो है कुरुक्षेत्र मंडी में लेके जाना पड़ता था और जैसे कि अब पिछले कुछ दौर में कोरोना का जो महामारी का जो समय था उसमें बहुत ही ज़्यादा दिक्कतों का सामना करना पड़ा है। तो इस करके अब <clears throat> सभी हमारे किसान भाइयों ने इस आवाज़ को बहुत बुलंद से उठाया, तो मैंने मैनेजमेंट ने इसको सुना, माननीय उप मुख्यमंत्री जी ने इसको।
ਪਿੰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਣੀ ਹੋਈ ਮੰਡੀ ਅੱਜ ਚਾਲੂ ਹੋ ਗਈ ਹੈ, ਜਿਹੜੀ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਬਹੁਤ ਡਿਮਾਂਡ ਸੀ, ਬਹੁਤ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਫਾਇਦਾ ਹੋਏਗਾ।
सरकार का बहुत धन्यवाद ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ 40 ਸਾਲ ਦਾ ਸਫ਼ਰ 13 ਦਿਨ ਚ ਤੈਅ ਕੀਤਾ। ਦੁਸ਼ਯੰਤ ਚੌਟਾਲਾ, ਸਰਦਾਰ ਜਸਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਇਹ ਕੰਮ ਬਹੁਤ ਜਲਦੀ ਤੋਂ ਜਲਦੀ ਕਰਵਾਇਆ। ਕਿਸਾਨਾਂ ਦਾ, ਗਰੀਬਾਂ ਦਾ, ਸਭ ਦਾ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਭਲਾ ਹੈ। ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਮਜ਼ਦੂਰੀ ਮਿਲੂਗੀ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਅ, ਲਾਗੇ ਸਾਰੇ ਪਿ- ਲੁੱਖੀ ਦੇ ਜਿੰਨੇ ਆਸ-ਪਾਸ ਦੇ ਪਿੰਡ ਹੈ, गाँव है, सबको जीरी बेचने का मौका मिलेगा और फायदा होएगा, सबका तेल बचेगा, सबकी सबका टाइम बचेगा। आप सबका धन्यवाद। ਸਾਰੇ ਕਿਸਾਨਾਂ ਨੇ ਹੀ ਮਿਹਨਤ ਕਰਕੇ ਇਹ ਜਸ- ਜਸਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਦਾ ਸਾਥ ਦਿੱਤਾ। ਜਸਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਨੇ ਅੱਗੇ ਪ੍ਰਪੋਜ਼ਲ ਰੱਖੀ ਤੇ ਚੌਟਾਲਾ ਸਰਕਾਰ ਆਪਣਾ ਦੁਸ਼ਯੰਤ ਚੌਟਾਲਾ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਇਹ ਪ੍ਰਪੋਜ਼ਲ ਨੂੰ ਪਾਸ ਕੀਤਾ। ਧੰਨਵਾਦ।
जसविंदर खैरा के प्रयासों से 40-50 साल से जो काम पेंडिंग पड़ा था, ये डिप्टी सीएम दुष्यंत चौटाला ने जो सुनवाई की है मेरे भाइयों के लिए, बहुत ज़्यादा बहुत बढ़िया। इसको हम सारी उम्र याद रखेंगे और कल परसों से ही यहाँ काम शुरू हो जाएगा सफाई का। दुष्यंत चौटाला जी के जस भाई जसविंदर खैरा के प्रयासों में बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत ज़्यादा धन्यवाद। बलदेव सिंह राणा।
खबरनामा हरियाणा के लिए डॉक्टर राजेश वधवा की रिपोर्ट।